पियेम किसान सम्मान मिधी पे चर्चा कर रहे जी। मुझे कहते हूँ गर्ब है। कांग्रेश ते किसान को प्रुटेक्ट साहता की बात तो की। लेकिन कभी प्रधान मंत्री किसान सम्मान मिधी जैसी योजना कांग्रेश ते नहीं बनाई माननी सभापति महुद है। बहले 6000 रुप्या हो ये नहीं समझेंगे लेकिन जो लगव किसान सीमान किसान छोटे किसान उनके लिए 6000 रुप्या माई ने रखते हैं कई बार कई बार माननी सभापति महुत है किसान को आदान के लिए छोटी छोटी जरूरत है पूरी करने के लिए छोटी राजी की जरूरत पड़ती थी और जब पैसा नहीं होता था तो उसको उंची ब्याच की दरों पर लेना पड़ता था इस किसान सम्मान मिधी के कारण किसान स्वावलमबी भी हुआ है किसान ससक्त भी हुआ है और किसान का सम्मान भी बढ़ा है, ये किसान का सम्मान देख नहीं सकते। एक रिपोर्ट मानी सभापति महोदे जो हमारी नहीं है। अंतराश्री खादनी त्यनसंधां संस्थान किये। एक स्वतंत रध्यन के अंसार पीम किसान योजना के तहट बित्रित धंदासी ने ग्रामीर आर्थिक विकास में उत्प्रेरक का काम किया है किसानों के लिए रिंड संबंदी बाधाओं से मुक्त किया है और किर्शी छेत में निवेश को बढ़ाया है इस योजना ने किसान की जोखिम लेने की छमता को भी बढ़ाया है जिससे भी किर्शी छेतर में संभावित रूप चाधिक उत्पादक निवेश करने में सक्षम हुए है मानी सभापती महोद है मानी किसान महोद है मानी सभापती महोद है मैंने कहा था मुझे छेडों मत अगर छेडोंगे तो छोडूंगा नहीं यह किसान गोलियों की बात कर रही है माननी सभापती महुदे इस कांग्रेस की सरकार में इस कांग्रेस की सरकार जब इनकी थी अलग-अलग राज्वों में गोली चलने की बात करते हैं इनके साथ ये दिख्विले सिंग जी बेठे, फूल से हाथ इनके पने 24-24 कि सानगो माद, मानी सवापती महोड है, मैं केबल बिसेटर बोर्ना कहता था, अब इनने 6 अब इनने 6 आप इनने 6 आप इनने 6 आप इनने 6 आप इन्याट ये सुन ने, मति जी को उन्यास में 1986 में 1986 में जब कंग्रेश की शर्टार बिहारमती तेईश किसानों की मोथ गोली बारी से हुटी इनके सर्टार 1988 में दिल्ली में श्रीमती इंद्रा गांदी जी के पुन्य तिथी पर किसानों के गोली चलाई गई मान्मी सभापती नहीं में इन न गिसानों पर फारिंग की 5 किसान मारे गई 23 सगस 1995 सुन के जाओ ने तो सुन के जाओ मतीजी मतीजी सुन के जाओ 23 सगस 1995 हर्याणा में गोली चलाई मुलताई में किसानों पर गोली चली कांगरेस की सरकार्टी 24 किसान मारे गए मानिय सबावती जी मैंने का ता मैं सानी तास बात कर गोली चाहता हूँ एक सबावती जी लेकिन ये च्छेड़े के तो मैं छोलूगा निये पहले के दिया मानिय सदशेगन ये दुरुबागे पून भी है और दर्दनाक भी है किसान वर्ग देश का सबसे महत्रपून वर्ग है उस वर्ग के बारे में जब चर्चा हो रही है तो हर सदशे का ये मोली करतव है कि वो चर्चा में गंबीरता से भाग ले मैंने इस विशेपर चर्चा को चिसनी जितना से मैं मांगा उतना दिया और मुझे उम्मीद थी कि सरकार का पक्ष सुनकर ये दिएर कोई बार निकलेगी तो कानून के तहत मुद्धा उठाए जाएगा जो वेवधान पएदा किया गया है वो नियमों के विप्रीत है जो वेवधान पएदा किया गया है मेरे निर्देश के बाद वो शाषन के अवेलना है ये अत्यन्त गंभीर है आज मुझे दुखी मन से कहना पड़ रहा है किसान के हित को तिलाजली देते हुए संजीत्गी का प्रितया करते हुए मान्ये मंत्री जी के भाषन में अवरोध परदा करने का जो प्रियास किया उसका मैं खंडन करता हूँ पर्तिकार करता हूँ निल्दा करता हूँ दूसरा मैं सदन के सभी सदश्यों से आगरें भी करूँगा जब एक कोने से कोई विवधान पैदा होता है तो बिना मेरी तरफ देखे हुए बिना आशन की विवस्ता का इंजार किये वे दूसरे कोने से विवधान हो जाता है इधर से कोई बोल रहा है तो उधर विवधान हो जाता है उधर से कोई बोल रहा है तो इधर से विवधान हो जाता है मेरा आप से आगरें रहेगा सदन में चर्चा को सार्तक बनाईए जन कल्यान के लिए बनाईए यह हमारा उत्रदाईतु है लोग हमको देख रहे हैं और सदन की कार्यवाई में गुनवता में तो निरंतर कमी आ रही है लोग हमारी तरफ अब आदर की तरफ से नहीं देखते लोग यह नहीं देखते कि सदन में क्या चर्चा हो रही है मेरा आप से हाथ जोड़कर आग रहे है इस सदन को इसकी पवितरता को सरंक्षन दें सरजन बाद मी होगा जब एक बार सरंक्षन देंगे मानिय मंत्री जी अपना बयान जारी रखे मानिय सभफपती महदै इस सदन में किसानों पर चर्चा हो रही है और किसान भी इसको ध्यान से सुनते है मैं पूरी गंभीता से अपनी बात पूरी करना चाहता हूए लेकिन मैं जब किर्थी मंत्री बना मानिय सभफपती महदै तो मुझे लगा कि मुझे जितने प्रधानमंत्री भारत में आज तक हुए है उन सब के भासनों को पढ़ना चाहिए और सबसे महत्पून भासन होता है 15 अगस्त का स्वतन्ता दिवस का लाल के ले की प्राचीर से मैंने सोचा किसानों के लिए किस प्रधानमंत्री जी ने क्या कहा आज मैं दुख के साथ ये तत्थ उद्धाटित कर रहा हूँ जब मैंने वो भासन पढ़े तो मैं हैरत में रह गया हैरान हो गया मैंने जो उस दिन कहा था कांग्रेस की प्राथ्विक का किसान नहीं है स्वरगी पंडी जबालाल नहुजी उनका आदर करता हूँ लेकिन उनके भासन में ने 15 अगस्त के सारे भासन पढ़े 1947 एक बार किसान का नाम ने लिया 48 में एक बार 49 मने लिया 50 मने लिया 51 मने लिया 52 मने लिया 53 मने लिया 54 मने लिया 55 मने लिया 56 मने लिया 57 मने लिया 58 मने लिया 69 मने लिया किसान सब्द नहीं आया यह आपकी प्रार्थ बिक्ता है मानी सभापती महुदाई फरगी इंद्रा गांधी जी मैं हर एक की गरिमा का सम्मान करता हूँ कभी किसी के सम्मान को ठेस पहुँचाने वाली भासा बोलने का मैं आदी नहीं हूँ लेकिन मैंनों उनका बासन भी पड़े 66 में दो बार, 67 में एक बार, 68 में तीन बार, 79 में तीन बार, 70 में एक बार, 71 में, 72 में लिया नहीं 73 में दो बार, लेकिन केजवली, कोई मीशी नहीं कोई पॉल्सी की बात नहीं करी 75 में, 76 में, 80 में एक दो बार केजवन नाम दिया स्वर्गी राजीब जी उनकी प्राथविक्ता भी कभी किसान नीरा कांग्रेस की प्राथविक्ता किसान नीरा और जब हमारी नेता नरेंद्र बोधी भारत के प्रधान मंत्री बने मैंने उनके भासन पढ़े 2014 में 6 बार 2015 में 23 बार 2016 में 31 बार 2017 में 20 बार 2018 में 17 बार 2019 में 17 बार 20 में 17 बार 21 में 15 बार अब हासन उठाके लेख किसान का नाम खेती को प्राथ मितना परमानी सभापती महोडे जो बात दिल में होती है जवान पर बही आती है इनके दिल में किसान नहीं था नरेंदर मोदी जी के दिल में किसान था इसलिए जुबान पे किसान बार बार आ रहे पर मैं एक बात और कहके अपनी बात फिर किसान पर ही केंद्रित करूँगा मुझे किसी को गाली देन आच्छा नहीं लगता मैं कभी आलो चुनाओं मैं विश्वास नहीं करता लेकिन डाटक से किसान की जिल्गी नहीं बदलेगी मानी सभापति महोदे एक नेता जिन्होंने बड़ी यात्रा है निकाल ले बड़ी बड़ी यात्रा है उस यात्रा के दौरान मानी सभापति मोहदे हर्याना गए सोनी पत रियल दिखने के लिए रील बनाई खेत में एक पुराना बीडियो देख रहा था सभापति मोहदे 2023 का बीडियो है सोनी पत का अचानक एक खेत में पहुँच जाते किसानों से ज़्यादा वहां कैमरा में थे कैमरे पहले से फिक्स थे कहां फोकस किये जाएंगी यह तैथा दो लोग पकड़के उनको खेत में ले जा रहे खेत में पहुचने के बाद उनको पता ही खेत में करना क्या है तो वहां पूछ रहा है कैमरा में ने से कैसे खड़े होना है क्या करना है मानी सभापती महदussen देरे पास उसकी ये पूरी की पूरी बीडियोग्राफी की सीब दिये ये मैं सभां के पटल पर रखना चाहता हूं ऑत्इंटिकेट कीजी मैं और सदन के पटल पर रखता हूrd ये नाटक करते किसाइब के नाम पर कहां खड़ा होना है क्या सभा तो दिमा जूरी कोर्स अब दे जी कहां खड़ा होना है कैमरे लगाओ लोग देख लें कि हमके साथ हैं जब इनको हल भेट किया जाता अब यह पूछे यह है क्या और एक स्वरगी प्रधान मंत्री जी ऐसे हुए है कि जिनने जब देखा कि लाल मिर्ची के दाम हरी मिर्ची सदाजा है तो उन्हें कहा किसानों यह लाल मिर्ची क्यों नहीं उगाते यह खेती की बात करेंगे मानी सभापती मोदै यह किसानी की बात करेंगे जहां चर्चा करने हो कर ले मैं किसान का बेटा भी हूँ और खुद भी किसान हूँ खेती करता हूँ किसानों के बारे में भाजपा में सूच आशा हमारे प्रढ़हन मंत्री नरें देर मोदी जी ने सूच आशा मानी सब्हापती महोदाय कि आप खुद किसान है हम समझने ही टोडरमल जी के जमानी से किसानों के सारे अभिलेग व्यक्ति संधारित करता था पटबारी रेविन्यू का हमला अंग्रेज आए उनने वो पृथाजारी रखी कांग्रेज बेवो पृथाजारी रही मैं मैं सब को बेहिमान नहीं कहता लेकिन अगर सपटवारी खराब नहीं है लेकिन कोई के मन में आ जाए रिकार्ड में हिरा फेरी करनी है तो कई बार हमने देखा धन्ना की नाम जमीन पन्ना के नाम चली गई रामलाल विचारा खेती कर रहा है बरसोंबाद पता चला ये जमीन तो स्याम लाल की होगी एक नियाने को गोटाले होते थे जिन्दी की बार कोट में मामले चलते थे अब ये चीज़े कांगरेस को समझ बनी आ सकती मानी सभापती महुदा है अगर फसल खराब हो जाए किसान की और रहत की राशी के लिए सर्वे करना तो कौन करता था नजरी आंकलन आदमी करता था रेविन्यू का और कई बार उसके मन में आ जाए बेईमानी मैं मुख मंतरी रहते हुए नरसिंग कुर्जिले में गया हमने परियाप रहत की राशी थी भाँ जाके किसानों ने मुझे स्वागत सिकायत की कि मुख मंतरी जी जिसका गन्नाब होया था उसको गेहूं की फसल खराब होने का ओले के बाद मुआबजा दे दिया पटवारी के मन में अगर आ गया तो इधर के उधर लिग दी मानी सभापती महोदै कई सिकायत है हर एक राज में आती है इस विवस्था को ठीक करने की जरूवत थी और मैं हमारे विजनरी प्रधान मंतरी स्रीमान नरेंदर मोदी जी को हिर्दे से धन्यवाद देना चाहूंगा भारत के किसानों की ओश जाए उन्होंने डिजीटल किसी मिसंद शुरू करने का संकल्प लिया मानी अद्दक्ष मौद सभापती जी मुझे कहते हुए गर्ब है कि किसानों को आधार की तरह एक डिजीटल पहसान पहचान दी जाएगी किसान आईडी बनाई जा रही है जिसको किसान की पहचान के रूप में जाना जाएगा इस किसान आईडी को राज के भूमी के रिकाइट के साथ जोड़ा जाएगा मानी सभापती जी अब किसान कोई भी फसल बोईगा उसके रिकाइट में भेरा फेरी नहीं हो सकती कि उनके वो डिजीटल ने वाइल से बीडियोग्राफी करके उसको सुरक्षित कर दिया जाएगा ताकि कोई फसल कौन सी वो ही है उसमें गड़ बढ़ ना कर सके और किसानों के नुक्सान का आध अंकलन अब हम ये व्यवस्ता बना रहे हैं कि आध में नहीं करेगा जगती नहीं करेगा सीड़े रिमोर्ट सेंसिंग के माध्यम से होगा जैसा नुक्सान होगा वो सौप्री सच मैंसे ही आ जाएगा और किसान को पूरा जो पात्र किसाने पूरी राहत दी जाएगी ये डिजिटल किरसी मिसन का हम चारंब कर रहे हैं मानी सभापती महोद है खेती के लाव को अगर बढ़ाना है तो होलिस्टिक दिश्टिकों अपनाना पड़ेगा मेरे प्रधान मंतरी जी ने मुझे निर्देश दिया कि बैठके सोचो खेती और खेती से संबंद सारे विभाग एक दिसाने कैसे सोचे विभाग अलग- जर विभाग अलग है ये खेती से उसका संबंद है जल सकती विभाग अलग है खेती से संबंद उसका है और इसलिए सरकार ये प्रियास कर रही है कि अलग-अलग विभाग चाब वो एनिवल हस्पिंडरी हो फिसरी जो हार्टी कल्चर हो ये मिलके प्लानिंग करें एक दिस दृष्टिकोंड ये सरकार अपनाईगी मोदी है तो मुम्किन है मानी सभापती चे हम किरसी का विविदी कारण कर दे मानी सभापती महुदे केवल अनाज की खेती नहीं फलों की खेती, फूनों की खेती, सब्जियों की खेती, औस्दी खेती एग्रो फारेस्ट्री और उसके साथ-साथ मानी सभापती महुदे पसू पालन अने को प्रकार के काम को जोड़के छोटे और सीमान किसानों को भी ज़्यादा लाव कैसे हो सके उसकी योज़ नहीं सरकार बना रही है मुझे कहते हैं को खुसिया मानी सभापती महुदे आईसी आर ने अलग-अलग एग्रो क्लाइमेट टिक जॉन की आधार पर बिविन ने जलवाई च्छित्रों में 74 एकी किर्सी प्रिणाली विक्सित किये है हम ये प्रिफ में कर रहे हैं मानी सभापती महुदे की छोटा किसान एक हेक्टर का किसान क्योंकि जोट की आकार काफी छोटे हैं हमारे देश पे वो उसमें कैसे लाव कमा पाए वो कि वाल अना जनी बाकी फसल भी लगाए उसके साहे काम भी चलाए इसका एक मौडल बनाए हम मौडल फर्म बना रहे हैं और किसान को एडुकेट करेंगे कि एक हेक्टर में भी फाइदे की खेती करना है तो यही एक मौडल है किसान देख के सीखेगा और एक बात और माननी सभापती महुदे केमिकल फर्टलाइजर का उप्योग हमारे अन्य के भंडारों को भरने के लिए बर्दान साबित हुआ लेकिन आज मैं आपके मादम सभापती महुदे कहना चाहता हूँ कि केमिकल फर्टलाइजर का उप्योग अंदा दुन्द हो रहा है और इसके करने फसलों पे उसका कुप्रभाव पढ़ रहा है मानी सभापती महुदे मैं थोड़ी तकलिफ के साथ कहना चाहता हूँ केमिकल फर्टलाइजर जरूरी है लेकिन एक सीमा से अधिक उप्योग हमारी फसलों को भी खराब करता है कई राज जैसे हैं कि कैंसर एक्सप्रेजेसी ट्रेने चल जाती है और हमारी भूमी के स्वास्त को भी खराब कर रहा है उर्वर असक्ती कम हो रही है बित्र कीट मारे जा रहे है सभापती महुदे इस समय बरसांत के समय हम देखते देख जमाने में जो गाउं में रहे थे कितने कैच्वे आते थे ये कैच्वे सबसे बड़े उर्वर अग है ये धर्ती में नीचे जाते थे उपर आते थे उर्वर बनाते थे और वो मिट्टी खाते थे और मिटी जब बाहर देते थे तो वो भी खात का काम करती थी अब कैश्वे समाप्त हो गए अब समय आ गया है मैं प्राकिरते खेती के बहुत विस्तार में नहीं जाओंगा लेकिन समय आ गया है तब हमको उत्पादन बनाए रखते हुए उत्पादन बढ़ाते हुए हमको सोचना पड़ेगा प्राकिरते खेती के बारे में प्रधान मंतरी नरंदर मोदी जी की तलफ जानता हूँ मैं थोड़ा सा समय और लेना चाहूँगा मानी सभापती महुत आए मानी सभापती महुत आए एक दिन प्रधान मंतरी जी जब मैं मुख मंतरी था मुझे फोन किया रीवा आने वाले थे मत पने इसमें और मुझे फोन करके यह का एक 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 छोटी नाट का बने जिसमें एक बेटी धरती बने और अधिक केमिकल फर्ट्लाइजर को क्योंके कारण वो धरती कहे कि मैं तुम्हारी मा हूँ आखिर कितना केमिकल फर्ट्लाइजर डालो उनकी तरफ तो और चलिया मानी सभापती महुत है मुझे कहती हुए प्रसनिता है कि हम प्राकृतिक खेती को भी प्रारम्भू कर रहे हैं प्राकृतिक खेती मिसन इस सरकार ने बना है प्राकृतिक खेती का अर्थ हिया नहीं है कि सारी के सारी जमीन पर किसान प्राकृतिक खेती करें प्राकृतिक खेती के कई सफल प्रियोग हुए है गुजरात के राज़पाल देवरिजी ने अन्यकों प्रियोक किये हैं कई राज़ों में किसाथ प्राकिर्ट खेती कर रहे हैं और इसलिए हम धीरे धीरे एक करोड किसानों को सेंस्टाइज करेंगे जागरन करेंगे उनमें से 18,75,000 किसानों से जो ट्रेंड होंगे प्राकिर्ट खेती में पहले लाइंगे साड़े साथ लाख हेक्टर जमीन में हम तार्म करेंगे पूरी जमीर में और मैं किसानों से आवान करना चाहता हूँ कि धर्ती मा के स्वास्त को बनाए रखने के लिए पूरी जमीन में नहीं अगर पांच एकड़े से एक एकड़ दो एकड़े तो आदे एकड़े हैं हम करके देखें वैग्जानिक ये सिद्ध कर रहे हैं कि प्राकृतिक खेती से पैदा हुए उत्पाद बहुत पोसक होते हैं पोसन भी देते हैं और धर्ती के स्वास्त को भी ठीक करते हैं और उत्पादन भी नहीं घबता है इसलिए इसलिए माननी सभापति मौद है प्राकृतिक खेती की तरफ धान मानी सभापति महोदे किरसी में हमें निर्यात को बढ़ाना है अब ये भारत का निर्यात है लगबग दो प्रिस्ट इसको लगातार ये लगातार दस साल में बढ़ाए बोजी कहते हुए गर्ब है मोदी जी के नेतरत में ये लगातार बढ़ाए मानिस अभापति महोद है दस साल में चावल का अंधरयाद 17,749 करोड रुपे से बढ़के 51,096 करोड रुपया हो गया है मसालों का अंधरयाद 15,140 करोड था बढ़के 30,418 करोड रुपया हो गया है मुंग फली का निर्याद 3,187 करोड से बढ़के 6,735 करोड रुपया हो गया है चीनी का निर्याद 7,178 करोड रुपय से बढ़के 40,310 करोड रुपया हो गया है उसलिए मानि सभापति महोदे अपार संभावना निर्याद की है ये सरकार उनका दोहन करेगी और हमारे किसानों को ज़्यादा लाव मिले इसमें कोई कसर नी छोड़ेगी मानी सभापती जी किरसी विग्यान केंदर किसान को और विग्यान को जोडने के लिए बनाए मैं तो आपके माध्धम से डिवेदन करना चाहूगा सारे मानी सांसतों सचाय लोग सभागे हो राज़े सभागते हो को एवार किरसी विग्यान के अंदर जरूर जाए मागे काम में भागेदारी करें इस्तेदारी करें आखिर रिसर्ज जो साइंटिस्ट करते हैं लेब में उस लेब को Lab के Research को Land Truck ले जाना पड़ेगा किसान के पीछ में और उसी की बाहसा में ले जाना पड़ेगा और जुए क्रिसी विगान के अंदर आत्यान तो महत कुन है मानी सभापती जी मैं बहुत संशेप में इस सरकार के बहुत संशेप में विजन को जरूर रखना चाहता हूँ हमारा लक्षमानी सभापती महुद है सिर्फ हंगाम अकड़ा करना मेरा मकसद नहीं मेरी तो हस्रत है कि ये सूरत बदलनी चाहिए मौधी जी इस विजन से काम चाहिए और इसलिए उस विजन को प्रिकट करना अब सामने वालों को तो विजन से कोई मतलब है नहीं इसलिए वो यहाँ है भी नहीं वो खेती में कोई होंगे भी नहीं लेकिन माननी सभापती महुद है अगले पास साल में हमारा लक्ष है जलवाई उनकूल टाइम एड़ चेंज के इस दौर में हमको जलवाई उनकूल बायो फॉल्डिफाइट की नई फसलों के किसमें तैयार करने पड़ेगी हम पंध्रा सो नई किसमें तैयार करने जा रहे है मानी प्रधान मंत्री जी कुछ दूनों में एक सोनो नई किसमों को किसानों को समर्पित करने बाले हैं ताकि बढ़ते हुए ताप मान के बाद भी किर्सी में उत्पादन लगातार बढ़ते रहे मानी सभापती महुद्ध बन हेल्थ एप्रोच है प्रिधान मंतरी नरेंदर मोदी की एक ही चेतना सब में है वो प्राणियों में है मनुस्थ में भी है प्राणियों में भी है जीवजन्तों में भी पसुपक्चियों में भी है थोड़ा सा समय और मानी सभापती महुद्ध थोड़ा सा समय बहुत लंबा हो गया मानी मतरी जल जमीन और आपने सभी पॉइंट कवर कर लिये हैं थोड़े से और बटे हैं यह किसान उगले बहुत उप्योगी मैं जल्दी खत्म करता हूँ जल जमीन जलवायू जंगल जानवर जीवन जनता सब को एक सूतर में बांधना पड़ेगा अगर पौधे और पसु स्वस्थ है तो मनुसे भी स्वस्थ होगा इस भाव को अगर जाना तो मरेंदर मोधी और भार्पी जम्ता पाईटी की सरकार ने जाना हम सब के हित परस पर जुड़े हुए और इसलिए भारत में का प्राणियों में सद्भाबना हो और विश्व का कल्यानों से अप्रोच को धान में रखते हुए हम हमारी 15 एडवांस डिसीज डियागनोस्टिक की द्विक्सित कर रहे हैं पास साल में माननी सभापती मौध है हम 18,000 करोड रुपे की लागस से सो एक्सपोर्ट औरिंटेट बागवानी कलस्टर बनाएंगे आदिक पोस्ट हर्वेस्ट इंफलेक्टर के विकास के लिए 1,40,000 करोड रुपे का भूत पूर्व निवेस हम कर रहे हैं किसानों के लिए मंडी तक पहुँच को बहतर बनाने के लिए 1500 अच्रिक्त मंडियों का एक ही करन किया जाएगा मैं बहुत जल्दी अपनी बात समाप्त कर रहा हूं मानी सभापती जी हम 6,800 करोड रुपे की परियाप्त निवेस के माद्रम से तिलहन में सन की सुरुआत कर रहे हैं 15,000 गाओं को जलवाईव अन्पूल गाओं के रूप में हम विक्सित करने जा रहे हैं और सूच में सिचाई के तहत एक रोड टीसलाख हेक्टर को कबर करने की प्रधान मंत्री जी के नेतरत्म में हमारी योजना है मानी सभापति जी मैं बहुत विस्तार में नहीं जाओंगा क्योंकि मैं जानता हूं कि समय की सीमा होती है लेकिन मैं का करूंग których मेरी तो हर साथ किसानों के लिए चलती है खेती लिए चलती है दिन और रात खेती के बारे ने भाई मत्यजी के नेतरतम में इन्सान मान के बिवहार करें, राज सरकारों के सही होग जरूरी है, क्योंकि बिना राज सरकारों के सही होग के, केंदर काम नहीं कर सकता, उसलिए, जो हमारा सहकारी संगवाद, उस भावना का आदर करते हुए, मैंने हलागला किर्शी मंतरियों को बुलाया, किसी पारिटी क हमने पालिटी का भेद नहीं किया और वहां की किर्शी समस्याओं पे चर्चा करके उनका समधान का प्रियास किया है हम राज्जों के साथ बिल के काम करेंगे परमानी सभापति मौदे स्रधान मैंतरी स्रीमान नरेंदर मौदी जी का जो विजन है कि आने वाले 2047 तक भारत न केवल अपनी जन्ता के लिए पोसन युक्त पर्याप अन्फल और सबजियां पैदा करेगा बलके दुनिया का फूड बास्केट भी भारत बनके उभरेगा किर्शी में समस्याओं हैं लेकर उनका समाधान भी सभापति मौद है मैं आपके माद्धम से किसानों से हम बात करे हम समबाद से समाधान की तरफ बढ़ेंगे और सब को साथ लेके आगे चलेंगे कौन कहता कि आस्मान में सुराखनी होता एक पत्थर तो तवियस से उच्छा लो यारो हम परिस्रम की पराकाश्ट और प्रत्मों की परिस्रिमा करके इस देश की किर्सी और किसान के कल्यान म कोई कसर नहीं छोड़ेंगे